हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है GYANSAR STUDY चैनल में और मेरा नाम है आशीष कुमार। आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाला हूँ कि बिहार CBSE board ने कुछ अपडेट्स दिए हैं 10th और 12th के result के बारे में। वो अपडेट्स क्या है वो मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर, शेयर करने वाला हूँ। तो आइए आप जानते हैं। नई दिल्ली मानव संसाधन विकास मंत्री रमेश पोखरियाल निशंक ने कहा है कि 3000 सीबीएसई स्कूलों को मूल्यांकन केंद्रों के रूप में सेलेक्ट किया गया है, जहां से करीब 1.5 करोड़ उत्तर पुस्तिका अध्यापकों के पास जांचने के लिए भेजी जाएगी। पोखरियाल ने कहा, देश में 3000 स्कूलों को मूल्यांकन केंद्रों के रूप में सेलेक्ट किया गया है। यहां से 1.5 करोड़ कॉपियां चेक करने के लिए टीचर्स के घर भेजी जाएगी। यह प्रक्रिया 50 दिन में पूरी कर ली जाएगी। बता दें, शुक्रवार को उन्होंने कहा था सीबीएसई बोर्ड परीक्षा की 10वीं और 12वीं की परीक्षाएं 1 से 15 जुलाई के बीच कराएगी। उन्होंने यह बात भी बताया कि सीबीएसई बोर्ड का जो बचा हुआ परीक्षा है 10th और 12th का, वो कब होगा, प-, 1 से 15 जुलाई के बीच में होगा। और इसका जो प्रोग्राम होगा वो सीबीएसई बोर्ड के ऑफिशियल वेबसाइट पे प्रोवाइड कराया जाएगा, ये इधर उधर नहीं मिलेगा कहीं आपको। ठीक, तो ये बात आप लोगों को क्लियर हो गया कि लॉकडाउन के समय से जो आपको कॉपी चेक नहीं हो पा रहा था वो कॉपी चेक अब स्टार्ट हो गया है। वो आज कल मंगलवार से ये कॉपी चेक होना मंगलवार को तय हो गया और आज से यह काम स्टार्ट हो गया। और ये लॉकडाउन में टीचरों के घर पे भेजा जा रहा है कॉपी और सभी टीचर अपने घर पे रहकर कॉपियाँ जांच कर रहे हैं। और ये काम जो है स्कूल के प्रिंसिपल यानी हेडमास्टर को दिया गया है कराने के लिए। ठीक, उसके साथ ही साथ हालांकि परीक्षा की तारीखों की घोषणा के बाद अभी तक परीक्षा का शेड्यूल नहीं बताया गया है। मैंने बताया था कि अभी शेड्यूल नहीं बताया गया है और प्रोग्राम जो है आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे मिलेगा। माना जा रहा है कि लॉकडाउन खुलने के बाद शेड्यूल जारी किया जाएगा। फिर भी इस बात के कयास लगाए जा रहे हैं कि 15 अगस्त तक बोर्ड परीक्षाओं के नतीजों की घोषणा की जा सकती है। यानी कहने का अर्थ है कि 1 से 15 जुलाई के बीच आपका एग्जाम होगा, उसके बाद कॉपी चेक होगा, फिर सबको एक जगह किया जाएगा, फिर टॉपर्स का वेरिफिकेशन होगा। ये सब प्रोसेस पूरा करने में उनको समय लग जाएगा और अंदाज़ा लगाया जा रहा है सीबीएसई बोर्ड की तरफ से कि हम 15 अगस्त तक जो क्या है जो result है मैं अपडेट कर दूंगा। और इसके साथ ही साथ आप लोगों के लिए एक इम्पॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि आपके जो डायरेक्टर हैं यानी कि चीफ चेयरमैन हैं, उनका क्या हुआ, अभी ट्रा-, ये तबाद बदलाव किया गया है। तो अभी देखिए नए में कौन है, पहले कौन थे हमारे जो आए ये डायरेक्टर थे वो हमारे अनीत करवाल थे जो आईएएस थी, लेकिन अभी, अभी चेंज हुआ है। तो देखिए इसके बारे में क्या अपडेट है। सीनियर आईएएस ऑफिसर मनोज आहूजा को सीबीएसई का नया चेयरमैन नियुक्त किया गया है। वे आईएएस अनीता करवाल की जगह लेंगे। अनीता करवाल को अप्रैल माह में मानव, मानव संसाधन विकास मंत्रालय के एक स्कूल शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव यानी कि secretary department of school education and literacy के पद पर नियुक्त किया गया है। और आप लोगों के लिए ये जानकारी रखना बहुत ज़रूरी है सीबीएसई वाले स्टूडेंट्स के लिए कि आपके जो चीफ सेक्रेटरी हैं वो कौन है, वो आपके मनोज आहूजा जी हैं। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए इतना ही, और इसी तरह का अपडेट आपका जो भी result के थ्रू आते रहेगा मैं आप लोगों को अप टू डेट करते रहूँगा सबसे पहले। तो दोस्तों अपडेट्स जानने के लिए चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल ना भूलें। साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, thank you, good bye.